हेलो फ्रेंट्स विल्कम बाक तो माई चानल फिलाल का टॉपिक यह है कि अगर आपको HDFC बैंक का क्रडिक काड अपलाई करना है और आपका जो भी eligibility criteria है वो fill up नहीं हो रहा है या फुल्फिल नहीं हो रहा है फिर भी आपको HDFC बैंक का क्रडिक काड चाहिए तो आप इस situation में क्या कर सकते हो तो आज का topic इसलिए है कि अगर जिन किसी को भी HDFC बैंक का काड चाहिए तो वो FD करा करके आपका credit card ले सकते है तो card against fixed deposit in HDFC बैंक यह topic है तो FD के basis पे वो card कैसे ले सकते है तो आपको कितने amount तक का FD कराना होगा तब जागर के आपको कौन सा card मिलेगा यह मैं आपको explain करने वाली है like basic card से start करते है so basic card से start करते है यहाँ पर आप देख पार है infinia के लिए 13.5, regalia के लिए 4, money back लिए 50 so यह short में है basic card like classic मैं category बता देती हूँ basic card में आते है classic card और उससे जो above card होते वो होते premium card और उसके जो उपर cards होते वो होते super premium card so classic card में कौन कौन से cards आते है like money back आता है and Indian oil आता है freedom आता है और भी फिलाल तो यही 3 card जो है जो famous card है और भी cards होंगे like rupay है और जो अभी जो famous नहीं है उसका मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा है जो फिलाल मैं apply करवाती हूँ customers को उतना ही मुझे नाम पता है और भी cards होंगे और भी cards यह launch भी करने वाले है फिलाल अभी है market में इतने cards होल रहे है classic card में so अगर classic card के लिए आपको FD करनी है तो जो money like money back के लिए आपको 50,000 की FD करनी होगे तो money back के लिए Indian oil के लिए freedom के लिए या फिर रुपे card के लिए अगर आपको FD अगर आपको ए चारों में से कोई भी card चाहिए तो आपको 50,000 की FD करनी होगे so 50,000 की FD करोगे तो उसका 75% का आपको लिमिट मिलेगा 50,000 का 75% आप calculate कर सकते हो बलाल मैं calculation में नहीं जाओंगी 75% के आपको लिमिट मिलेगी अब रॉक्स बदा देती 25 आपको 35,000 आपको लिमिट मिलेगी so classic card की बात हो गई है अब आते हैं premium card में कौन कौन से card आते है मिलेनिया आता है intermiles आते है तो दो card premium card में आता है तो premium card के लिए आपको fixed deposit करना होगा 4,000,000 का रिगालिया भी आता है like millennia, रिगालिया, intermiles intermiles platinum intermiles signature ये सारे cards अगर आपको apply करने है FD के against तो आपको 4,000,000 का FD करना होगा तब जाकर के आपको ये card सबील करने मिलेंगे and super premium card के लिए मैं आपको बता देती हूँ super premium card में आता है infinia dynas club उसके लिए आपको FD चाहिए 13.5,000,000 अगर आप FD करते हो या फिर उससे जादा करते हो ये basic limit जो मैं आपको बता रही हूँ है उतना या उससे जादा आप करते हो तो आप अवेल कर सकते हो HDFC bank का credit card and वैसे तो बोला जाता है कि यहाँ पर कोई documentation के require में नहीं होती है लेकिन अब भी फिलहाल मैंने customer का apply करवाया था मैंने पहले भी वीडियोस में बताए होंगे कि उनका मैं apply करवाया था actually अगर आप FD के थूरू जाते हो ना तो कभी-कभी बहुत difficulties भी हो चाती है FD के थूरू अगर आप card apply करते हो तो पहला तो यह हुआ उनके साथ कि जो उनको form दिया गया था a billion form वो form जो था वो बस आगे का paste था पीछे का paste था ने जहाँ पर branch signature branch stamp वो सब चाहिए था तो half of the form ही था and किसी को पता भी नहीं था कि इसके पीछे का part भी होता because वो update हुआ था तो नया आया था तो उतना ही sign करा करके आगे process कर दिया गया उनको mail आया कि आपका form जो है वो complete नहीं है आप वापस से complete form भरिये तो वापस उनको नया form दिया गया completion के साथ वो form भरा वो form भरने के बाद भी अब वापस उनको एक नया mail आया है कि आपका income proof लगेगा अब ये तो थोड़ी गलत बात है कि अगर आप update के थुरू भी कर रहो फिर भी आपको income दिखाना पड़ रहा है अगर income दिखाना ही है तो क्यों आप normal apply कर लो तो देखते हैं उनका क्या होता है वैसे तो बोला जाते हैं कि update के against अगर आपको income proof की requirement नहीं होती है तो जो भी update होगा अगर आपको जानना है कि income proof देना होगा नहीं देना होगा तो फिलहाल ये में shorty नहीं दे सकती वेकोस मुझे भी इतना ही पता था कि FD के against आपकर तो कोई income proof की requirement नहीं होती है इतने का FD कीजिए आपको card मिल जाएगा और ये भी बहुत लोगों को query होती है कि अगर FD किया है और card मतलब FD किया है तो क्या मैं FD liquidate नहीं कर सकता हाँ कर सकते हो liquidate लेकिन आप तब तक मत करिए जब तक आपको card नहीं मिलता अगर आप card मिलने के पहले liquidate कर देते तो नहीं होगा नहीं card मिलेगा तो इस बेटर कि आपको जब card मिल जाए आप यूज करना start कर दो उसकी बाद आपकी FD liquidate कर देजिए तो thank you so much guys